हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज हम करेंगे अपना लेक्चर नंबर 2 क्लास 6 के चैप्टर नंबर 12 Ratio and Proportion का। इस लेक्चर के अंदर हम Exercise 12.1 के क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 5 तक के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और उन्हें सीखेंगे। I hope आपने मेरी पहले की वीडियो देख ली होगी इस चैप्टर की। अगर नहीं देखी तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक होगा, तो आप वहाँ से पहले की वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 करते हैं। There are 20 girls and 15 boys in a class. एक क्लास के अंदर 20 गर्ल्स हैं, 15 बॉयज़ हैं, ठीक है। ए पार्ट क्या कहता है? What is the ratio of number of girls to the number of boys. हमें यहाँ पर Ratio निकालना है नंबर ऑफ गर्ल्स का नंबर ऑफ बॉयज़ के कंपेयर में, ठीक है। और बी पार्ट में what is the ratio of number of girls to the total number of students in a class. इसमें भी हमें Ratio निकालना है नंबर ऑफ गर्ल्स का टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के कंपेयर में, ठीक है। तो करते हैं इस क्वेश्चन को। सबसे पहले जो इस क्वेश्चन में हमें गिवन है वो हम यहाँ पर लिखते हैं। नंबर ऑफ गर्ल्स 20 है, नंबर ऑफ गर्ल्स 20 है, नंबर ऑफ बॉयज़ 15 है, नंबर ऑफ बॉयज़ 15 है, ठीक है। और टोटल स्टूडेंट्स कितने हो जाएंगे? Total students in a class, class के अंदर टोटल स्टूडेंट्स हो जाएंगे 20 प्लस 15 यानी कि 35, ठीक है। तो बॉयज़ और गर्ल्स को मिलाकर टोटल स्टूडेंट्स हैं 35। अब ए पार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें Ratio निकालना है नंबर ऑफ गर्ल्स का नंबर ऑफ बॉयज़ के कंपेयर में। Ratio of number of girls to number of boys.
ठीक है, नंबर ऑफ गर्ल्स का निकालना है तो इसको हम ऊपर लिखेंगे। नंबर ऑफ गर्ल्स कितनी है? 20, तो 20 आएगा न्यूमरेटर में यानी कि ऊपर, और डिनोमिनेटर में क्या आएगा? नंबर ऑफ बॉयज़, ठीक है, जो कि है 15। ध्यान क्या रखना है आपको, जिसका निकालना है, ठीक है, यहाँ पर नंबर ऑफ गर्ल्स का निकालना है उसको हम ऊपर रखेंगे, और जिससे कंपेयर करना है यानी कि नंबर ऑफ बॉयज़, इसको हम नीचे डिनोमिनेटर में रखेंगे। ठीक है, अब आप इसको डिवाइड करो, ये 5 से डिवाइड हो जाएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। ठीक है, कितना आ गया ये? 4 अपॉन में 3। ठीक है, 4 अपॉन में 3 यानी कि 4 Ratio 3। ठीक है, तो Ratio आ गया नंबर ऑफ गर्ल्स का नंबर ऑफ बॉयज़ के कंपेयर में। अब निकालते हैं बी पार्ट। Ratio निकालना है नंबर ऑफ गर्ल्स का टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के कंपेयर में, तो लिखेंगे यहाँ पर ratio of number of girls to total number of students. ठीक है, अगेन नंबर ऑफ गर्ल्स का निकालना है तो इसको हम न्यूमरेटर में रखेंगे। नंबर ऑफ गर्ल्स है 20, तो ये 20 ऊपर आएगा यानी कि न्यूमरेटर में, और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट से कंपेयर करना है तो ये नीचे डिनोमिनेटर में आएगा यानी कि 35 डिनोमिनेटर में आएगा। ठीक है, अब ये 5 से डिवाइड हो जाएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। ठीक है, तो 4 अपॉन में 7 आ गया, इसका Ratio कितना आएगा? 4 Ratio 7। ठीक है, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन होना था। अब करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 2 करते हैं। Out of 30 students in a class, 6 like football, 12 like cricket and remaining like tennis. क्या कह रहे हैं इस क्वेश्चन में? क्लास के अंदर टोटल 30 स्टूडेंट्स हैं। ठीक है, 30 स्टूडेंट्स में से 6 स्टूडेंट्स को फुटबॉल खेलना पसंद है, 12 स्टूडेंट्स को क्रिकेट खेलना पसंद है और रिमेनिंग स्टूडेंट्स को टेनिस खेलना पसंद है। ठीक है, तो जो क्वेश्चन में हमें गिवन है उसको हम सबसे पहले लिख लेते हैं। टोटल स्टूडेंट्स, टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं? 30। ठीक है, number of students like football, फुटबॉल कितने स्टूडेंट्स को पसंद है? 6। ठीक है, number of students like cricket, cricket कितने स्टूडेंट्स को पसंद है? 12। ठीक है, number of students like tennis, tennis कितने स्टूडेंट्स को पसंद है? रिमेनिंग स्टूडेंट्स को। तो इसको हम कैसे निकालेंगे? अगर हम 6 और 12 को जोड़ दें, ठीक है, और इसको 30 में से माइनस कर दें, यानी कि टोटल स्टूडेंट्स में से माइनस कर दें, तो उतने स्टूडेंट्स आ जाएंगे जिनको टेनिस खेलना पसंद है। ठीक है, तो इसको कैसे निकालेंगे हम? टोटल स्टूडेंट्स में से माइनस कर देंगे उन स्टूडेंट्स को जिनको फुटबॉल और क्रिकेट खेलना पसंद है, यानी कि 6 स्टूडेंट्स और 12 स्टूडेंट्स। ठीक है, 30 माइनस 6 प्लस 12 कितना होता है? 18। ठीक है, 30 में से 18 को माइनस करोगे आपके पास आ जाएगा 12। ठीक है, तो 12 स्टूडेंट्स को टेनिस खेलना पसंद है। क्लियर? अब निकालते हैं Ratio. ए पार्ट कहता है number of students liking football to the number of students liking tennis. यहाँ पर हमें Ratio निकालना है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जिनको फुटबॉल पसंद है to the number of students जिनको टेनिस पसंद है। ठीक है, तो देखो कैसे निकलेगा। Ratio of number of students like football to number of students like tennis. ठीक है, कैसे निकलेगा? नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जिनको फुटबॉल पसंद है उसको कंपेयर करना है किससे? नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जिनको टेनिस पसंद है। तो फुटबॉल इसको पसंद करने वाले स्टूडेंट्स को हम ऊपर लिखेंगे यानी कि न्यूमरेटर में, और टेनिस को पसंद करने वाले स्टूडेंट्स को हम नीचे डिनोमिनेटर में लिखेंगे। ठीक है, तो फुटबॉल को पसंद करने वाले स्टूडेंट्स हैं 6 और टेनिस को पसंद करने वाले स्टूडेंट्स हैं 12। ठीक है, ये 6 से डिवाइड हो जाएगा, 6 वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, कितना आ गया ये 1 अपॉन में 2, यानी कि 1 Ratio 2। ठीक है, इसका Ratio आ गया। अब बी पार्ट करते हैं। Number of students liking cricket to the total number of students. हमें यहाँ पर Ratio निकालना है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जिनको क्रिकेट पसंद है to the total number of students. ठीक है, तो निकालते हैं इसको। Ratio of number of students like cricket to total number of students. ठीक है, जिन स्टूडेंट्स को क्रिकेट पसंद है उसको हम न्यूमरेटर में रखेंगे, यानी कि 12 स्टूडेंट्स को क्रिकेट पसंद है तो 12 को हम ऊपर रखेंगे यानी कि न्यूमरेटर में, और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इनको हम डिनोमिनेटर में रखेंगे, और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है 30। ठीक है, अब देखो ये 6 से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है ना, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व होता है, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी होता है। क्लियर? तो ये हो जाएगा टू Ratio फाइव। ठीक है, तो आ गया इसका Ratio. अब करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं। See the figure and find the ratio of. यहाँ पर आपको एक फिगर दे रखी है, इस फिगर को देखकर ए पार्ट और बी पार्ट इसका Ratio निकालना है। ठीक है, तो ये फिगर रेक्टेंगुलर शेप की है, आप देख सकते हो, ठीक है ना। और इस रेक्टेंगुलर फिगर के अंदर काफ़ी सारी शेप्स हैं। ट्रायंगल शेप है, स्क्वायर शेप है और सर्कल शेप है। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसी को लिख लेते हैं, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स। ट्रायंगल्स कितने हैं? 1 2 3, टोटल 3 ट्रायंगल्स हैं, ठीक है ना। उसके बाद नंबर ऑफ स्क्वायर्स, स्क्वायर्स कितने हैं? 1 2, ठीक है, ओनली 2 स्क्वायर्स हैं। उसके बाद नंबर ऑफ सर्कल्स, सर्कल्स कितने हैं? 1 और 2, ठीक है, ओनली 2 सर्कल्स हैं। क्लियर हो गया। अब टोटल शेप्स कितनी है वो भी देख लेते हैं। टोटल शेप्स, One two three four five six seven, total seven shapes हैं, ठीक है। अब निकालते हैं Ratio. ए पार्ट है number of triangles to the number of circles inside the rectangle. तो यहाँ पर हमें Ratio निकालना है number of triangles to the number of circles. Clear? तो निकालते हैं ratio of number of triangles to number of circles. कैसे निकलेगा? नंबर ऑफ ट्रायंगल्स को न्यूमरेटर में रखेंगे जो कि है थ्री, और नंबर ऑफ सर्कल्स को हम डिनोमिनेटर में रखेंगे जो कि है टू। थ्री अपॉन में टू आ गया, यानी कि थ्री Ratio टू, ठीक है। तो Ratio आ गया इसका। अब बी पार्ट देखो, number of squares to all the figures inside the rectangle. तो यहाँ पर हमें Ratio निकालना है number of squares to all the figures. निकालते हैं ratio of number of squares to all the figures, ठीक है। नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने हैं? टू, और टोटल शेप्स कितनी है? सेवन। तो टू आ जाएगा ऊपर और सेवन आ जाएगा नीचे, ठीक है। टू है आपका क्या? नंबर ऑफ स्क्वायर्स, और सेवन है टोटल नंबर ऑफ फिगर्स, ठीक है। इसका कितना आ जाएगा? Two ratio seven. Clear? तो आ गया Ratio. सी पार्ट करते हैं number of circles to all the figures inside the rectangle. तो यहाँ पर हमें Ratio निकालना है नंबर ऑफ सर्कल्स का टू ऑल द फिगर्स। निकालते हैं ratio of number of circles to all the figures. Two circles हैं और टोटल शेप्स सेवन है, तो नंबर ऑफ सर्कल्स हैं टू और टोटल फिगर्स हैं सेवन, ठीक है। तो इसका भी Ratio कितना आ जाएगा? Two ratio seven. Clear? अब करते हैं अगला क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर 4 करते हैं। Distances travelled by Hamid and Akhtar in an hour are 9 kilometre and 12 kilometre. Find the ratio of speed of Hamid to the speed of Akhtar. तो क्या कह रहे हैं इस क्वेश्चन में, हामिद ने और अख्तर ने दोनों ने एक घंटे में कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करा है। हामिद ने एक घंटे में 9 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करा है और अख्तर ने एक घंटे में 12 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करा है। ठीक है, हमें क्या करना है इस क्वेश्चन में, हमें निकालना है Ratio. Ratio किसका निकालना है, speed of Hamid to the speed of Akhtar. ठीक है, तो करते हैं इस क्वेश्चन को। सबसे पहले लिखते हैं distance travelled by Hamid in 1 hour. कितना डिस्टेंस ट्रेवल करा है, 9 kilometre. Distance travelled by Akhtar in 1 hour. कितना डिस्टेंस ट्रेवल करा अख्तर ने, 12 किलोमीटर। तो ये तो है डिस्टेंस। हमें Ratio किसका निकालना है, स्पीड का। तो सबसे पहले हमें दोनों की स्पीड लिखनी पड़ेगी। स्पीड ऑफ हामिद, हामिद की स्पीड कितनी होगी, देखो स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम। ये आपको फॉर्मूला ध्यान रखना है, याद रखना है। ठीक है, स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम। तो यहाँ पर हामिद ने 9 किलोमीटर ट्रेवल करा है, कितने टाइम में, 1 आवर में। ठीक है ना, 9 किलोमीटर ट्रेवल करा है 1 आवर में। तो डिस्टेंस की जगह 9 किलोमीटर और टाइम की जगह 1 आवर। ठीक है, 9 अपॉन में 1 आ गया, इसका मतलब हो गया ये 9 किलोमीटर पर आवर। ओके, तो ये स्पीड हो गई 9 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब स्पीड ऑफ अख्तर, अख्तर ने 9 किलोमीटर की जगह 12 किलोमीटर ट्रेवल करा है। ठीक है ना, तो इसकी स्पीड क्या हो जाएगी, 12 किलोमीटर पर आवर। क्लियर, तो ये हो गई दोनों की स्पीड। अब हमें निकालना है इसका ratio. Ratio of speed of Hamid to speed of Akhtar. Speed of Hamid का Ratio निकालना है स्पीड ऑफ अख्तर के कंपेयर में। तो स्पीड ऑफ हामिद ऊपर लिखेंगे हम, यानी कि 9 किलोमीटर पर आवर ऊपर आएगा, ठीक है ना, और स्पीड ऑफ अख्तर नीचे आएगा। 9 अपॉन में 12 हो गया, ये 3 से डिवाइड हो जाएगा, तो इसको काटते हैं 3 से, 3 थ्री ज़ा 9, 3 फोर ज़ा 12, ठीक है ना। तो 9 अपॉन में 12 हो गया, अब 3 अपॉन में 4, यानी कि इसका Ratio हुआ 3 Ratio 4, ठीक है। तो ये Ratio है स्पीड ऑफ हामिद का to the speed of Akhtar. Clear? अब करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 5 करते हैं, fill in the following blanks. तो यहाँ पर आपको कुछ ब्लैंक्स दे रखे हैं, इनको आपको फिल करना है, ठीक है। और फिल करने के बाद आपको ये भी बताना है कि क्या ये इक्विवेलेंट रेशियोज बना रहे हैं या नहीं बना रहे हैं। इक्विवेलेंट रेशियोज क्या होता है? ऐसे रेशियोज जो कि इक्वल होते हैं, ठीक है। हमने इंट्रोडक्शन के अंदर पढ़ा था, तो आपको ये बताना है कि ये इक्विवेलेंट रेशियोज बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं, ठीक है। तो करते हैं इसको। सबसे पहले है 15 अपॉन में 18 इक्वल टू 6 यहाँ पर है और ऊपर है ब्लैंक, यानी कि बॉक्स है यहाँ पर, ठीक है। ये नंबर आपको फाइंड करना है। इन जैसे क्वेश्चंस को मैंने इंट्रोडक्शन में सिखाया था कैसे सॉल्व करना है, तो आप इंट्रोडक्शन वाली वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखो मेरे पास 6 आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पर है मेरे पास 18। तो आपको ध्यान क्या देना है, यहाँ पर आपको सोचना है कि मैं 18 को 6 कैसे बना सकता हूँ, ठीक है। 18 को मैं 6 कैसे बना सकता हूँ। तो देखो अगर मैं 18 को डिवाइड कर दूँ 3 से, तो 3 सिक्स ज़ा 18 होता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब अगर मैं 18 को 3 से डिवाइड करूं, 18 को 3 से डिवाइड करूं, तो मेरा क्या आंसर आ जाएगा, 6 आ जाएगा। क्लियर? अब इसी तरीके से जो नंबर हमने नीचे डिवाइड करा है वही नंबर हम ऊपर भी डिवाइड करेंगे। नंबर हमेशा सेम होना चाहिए, साइन हमेशा सेम होना चाहिए। अगर आप नीचे डिवाइड कर रहे हो तो ऊपर भी आपको डिवाइड ही करना है और साथ ही साथ नंबर भी सेम होना चाहिए। नीचे हमने 3 से डिवाइड करा तो ऊपर भी हम 3 से डिवाइड करेंगे। तो अगर आप 15 को 3 से डिवाइड करोगे तो 3 फाइव ज़ा 15 होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, 15 को 3 से डिवाइड करने पर 5 आ जाएगा, ठीक है। तो इस बॉक्स के अंदर आ जाएगा 5। क्लियर?
अब नेक्स्ट देखो, यहाँ पर है टेन और नीचे है बॉक्स, यहाँ पर आपको फाइंड करना है, ठीक है। यहाँ पर क्या है अब फाइव अपॉन में सिक्स, तो यहाँ पर मेरे पास टेन है, तो टेन कैसे आएगा? अगर मैं फाइव की मल्टीप्लाई टू से कर दूँ तो टेन आ जाएगा, सिंपल सा है। तो यहाँ पर मैं फाइव की मल्टीप्लाई कर दूंगा टू से, तो फाइव टू ज़ा कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। जो हमने ऊपर करा वो ही हमने नीचे करना है, तो यहाँ पर भी मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है ना। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना आएगा, ट्वेल्व। ध्यान आपको बस इतना रखना है, जो चीज़ आप ऊपर वाले नंबर के साथ कर रहे हो वही चीज़ आपको नीचे वाले नंबर के साथ भी करनी है। यहाँ पर हमने ऊपर टू से मल्टीप्लाई करा तो नीचे भी हमने टू से मल्टीप्लाई करा। यहाँ पर हमने ऊपर थ्री से डिवाइड करा तो नीचे भी हमने थ्री से डिवाइड करा, ठीक है ना। अब अगला करते हैं, थर्टी नीचे है यानी कि डिनोमिनेटर में, और ऊपर न्यूमरेटर हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो अब इसको और इसको कंपेयर करते हैं। यहाँ पर आ रहा है ट्वेल्व, यहाँ पर आ रहा है थर्टी, ठीक है। तो ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स होता है। इसका मतलब क्या हुआ, थर्टी तो ट्वेल्व की टेबल में आता ही नहीं है। जब थर्टी ट्वेल्व की टेबल में आएगा ही नहीं तो हम इन दोनों को कंपेयर भी नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो इन दोनों को कंपेयर नहीं किया जा सकता क्योंकि ट्वेल्व की टेबल में थर्टी नहीं आ रहा, ये सभी इक्वल है, ठीक है ना। तो इसका मतलब आप इसको इसके साथ भी कंपेयर कर सकते हो, इसके साथ भी कंपेयर कर सकते हो और इसके साथ भी कंपेयर कर सकते हो, ठीक है ना। इसके साथ हमने कंपेयर करके देखा, नहीं मैच हो रहा, ठीक है ना, क्योंकि ट्वेल्व की टेबल में थर्टी नहीं आ रहा। तब इसको हम इसके साथ कंपेयर करते हैं। तो मैं यहाँ से इसको रफ कर देता हूँ, यहाँ पर करते हैं, नीचे आ रहा है थर्टी, ऊपर हमें न्यूमरेटर फाइंड करना है और कंपेयर कर रहे हैं हम इससे, यानी कि फाइव अपॉन में सिक्स से, ठीक है। तो थर्टी और सिक्स, सिक्स को मैं थर्टी कैसे बना सकता हूँ? अगर मैं सिक्स में फाइव की मल्टीप्लाई करूँ, सिक्स फाइव ज़ा कितना होता है, थर्टी होता है, ठीक है ना। तो अगर मैं सिक्स में फाइव की मल्टीप्लाई करूँगा तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी हो जाएगा। जो चीज़ मैं नीचे कर रहा हूँ वही चीज़ आपको ऊपर करनी है, ऊपर भी फाइव से मल्टीप्लाई करना है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव। क्लियर?
तो इस तरीके से ये होना था। अब हमें ये बताना है कि क्या ये इक्विवेलेंट रेशियोज हैं कि नहीं। तो इक्विवेलेंट रेशियोज बताने के लिए हमें सबके Ratio निकालने पड़ेंगे, ठीक है। इन चारों फ्रैक्शंस के Ratio निकालने पड़ेंगे। तो सबसे पहले लेते हैं 15 अपॉन में 18। अगर आप इसको 3 से डिवाइड करते हो, ठीक है ना, 3 से डिवाइड करते हो तो 3 फाइव ज़ा 15 होता है और 3 सिक्स ज़ा 18 होता है। तो 5 अपॉन में 6 आ गया, तो इसका हो गया 5 Ratio 6, ठीक है। अगला फ्रैक्शन है 5 अपॉन में 6, ठीक है ना, तो ये और कट तो सकता नहीं है, तो ये ऐसे ही आ जाएगा 5 Ratio 6। उसके बाद है 10 अपॉन में 12, 10 अपॉन में 12, तो ये 2 से डिवाइड हो जाएगा, 2 फाइव ज़ा 10, 2 सिक्स ज़ा 12, ठीक है। तो ये आ गया 5 अपॉन में 6, यानी कि 5 Ratio 6। नेक्स्ट है 25 अपॉन में 30, 25 अपॉन में 30, तो ये 5 से डिवाइड हो जाएगा, 5 फाइव ज़ा 25, 5 सिक्स ज़ा 30, तो 5 अपॉन में 6 यानी कि 5 Ratio 6। तो देख सकते हो आप चारों के रेशियोज बिल्कुल सेम है, तो इसका मतलब ये इक्विवेलेंट रेशियोज हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे yes they are equivalent ratios, ठीक है ना। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करना, मैं आपके कमेंट का आंसर जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ ही में नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। So thanks for watching, keep supporting, keep loving, keep growing.